प्रियाग्राज से बड़ी खबर आपको बता दें जहां प्रियाग्राज की मेजा टूडियार गाउं में बत्तक ना दीने पर बत्तक वियोशाय को पीट पीट कर उतारा मौत की घाल पती को बचाने गई पत्नी को भी पीट पीट कर किया घायल बत्तक ब्रशाई की लाठी डंडो से पीट कर हत्या मेजा थानाचेत के एट उंडियार गाउं में पंदर दिनों से बत्तक लेकर जोपड़ी बना कर खेत में रह रहा था घूरपूर थनाचेत्र के कर्मा उम्री गाउं का निवासी हमरे तक गाउं के कुछ लोगों के दोरा जबरन बत्तक लेने के दोरान भी बाद हुगा था वहीं पती को बचाने आई पत्नी भी घायल घायल अवस्ता में हॉस्पिटल में भरती कराया गया पोलिस नेश्रों को कबजे मिले कर पोश्ट माटम के लिए भेजा मेजा थनाचेत्र के टूडियार गाउं का पूरा मामला रातुजानकारी के अंसार प्रियागरार जन्पत के मेजा थाना छेत्र के टुडिहार गाउन में बीती रात कर्चना तहसिल छेत्र के बत्तक शुराने वाले पूर प्रधान सुहनला सुनकर पचास वर्स और उनकी पत्नी चिंतदेवी 47 वर्स निवासी उम्री तालुका पु युख बद तक शुराने के लिए गये और पकड़े गये मारपीट सुरी होई और सुहनला सुनकर के उपर कुलहारी सेसर परवार किया जिससे उनकी मौत हो गई उनकी पत्नी भी बीच बचाओं में घायल हो गई घटना की सूशना पुलिस को दी गई और ततकाल रात में ही थाना प्रभारी मीजा धिरियंद सिंग पुलिस टीम के साथ मौके पर पहुँच गये और शोग को कबजे मिले कर पोश्ट मार्टम की भेजनी की त्यारी करती हुई छान बिन में जुड़ गये और घायल महिला की बयान के अंसार हत्या करने वालों का नाम मदारी पासी वर चंदन पासी तुड़ यार मेजा को बताया मेजा थाने के पुलिस के रप्तारी करने में जुड़ गई है प्रियाग्रास दिर पदेश वीरो हेट हिमान सुतिवारी की रिपोर्ट यह घटना यह बेटा किस बात को लेकर हुई है तो क्या आप उनको चिनित की हैं क्या नाम है उनका अरे नाम किस ग्राम सभा में आपकी वकत रहती थी चुड़िहार में यह लूट पाट के चक्कर में आपके उपर यह घटना की गई तो यह लट से आपको भी मारा गया कुलहाडी से मारा गया कौन यह मारा है आपको वह दुछ लाड़ी के उनके यह क्या नाम बताई अभी अब राजाराम के भाई के नाते के अतनात वह नहीं मारें जी और वह जो आपके पती हैं उनका क्या नाम है तो प्रधान जी को विर्कुल जान समार दिये आप यह पने रात और रात परचाइदी आप इंगारी समार गया कपाल पाड़ गया कब एक नाम है नाही बाकुल जाओ कई के भाड़ आले है रात या बहलाओ के भाईया के दाउरे हा रात या भाईया के दाउरे हा यह जिनाओ ख़्या के एकि इस द पुछ भाईया के पाड़ जो